हेलो my dear friends, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे और स्वस्थ होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग bihar police constable exam 25 नवंबर 2018 के शिफ्ट में गणित से पूछे गए सभी प्रश्न को एकदम बेसिक से समझेंगे। आज का ये क्लास previousyearquestion का पांचवा प्रैक्टिस क्लास है। अगर आपने इससे पहले के क्लास को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस लिंक पे क्लिक करके उस क्लास को भी देख लीजिए। तो आइए हम लोग आज के क्लास को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है प्रॉफिट एंड लॉस का क्वेश्चन है। दस वस्तुओं की लागत मूल्य नौ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे आसान तरीका बता रहे हैं, इसलिए समझिएगा ध्यान से। क्वेश्चन में कहा गया है दस वस्तुओं की लागत मूल्य, लागत मूल्य कहा जाता है कॉस्ट प्राइस को। दस वस्तुओं का कॉस्ट प्राइस किसके बराबर में दिया गया है? ये बराबर में दिया गया है नौ वस्तुओं के सेलिंग प्राइस के बराबर में। विक्रय मूल्य को कहा जाता है एसपी। इन दोनों का आपको लेना है रेशियो। सीपी अपॉन में एसपी क्या हो जाएगा? सीपी अपॉन में एसपी बराबर हो जाएगा नाइन अपॉन में टेन। जब आप इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कीजिएगा तो क्या आएगा? दस सीपी आ जाएगा, इसके बाद नाइन एसपी आ जाएगा, जो इसके इक्वल में आ जाएगा। यहाँ तक समझ में आ गया। इसके बाद समझिएगा, किसी वस्तु को नौ रुपया में खरीदा जाता है और उसी वस्तु को दस रुपया में बेचा जाता है, तो कितना का प्रॉफिट हो रहा है यहाँ पे? यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है एक रुपया का। प्रॉफिट हमेशा सीपी पे कैलकुलेट किया जाता है, यानी कॉस्ट प्राइस पे। कॉस्ट प्राइस आपको दिया गया है नाइन, परसेंटेज लगाना है एक सौ से करना पड़ेगा आपको मल्टीप्लाई। इसको आगे सॉल्व करेंगे क्या आ जाएगा? आगे सॉल्व करने के बाद आ जाएगा ग्यारह पूर्णांक वन अपॉन में नाइन परसेंट। तो कौन सा ऑप्शन में दिया गया है आपको? ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। समझ में आ गया। अगला क्वेश्चन है साधारण ब्याज का क्वेश्चन है। किसी धन पर तीन वर्ष के लिए चौदह परसेंट प्रति वर्ष की दर से सरल ब्याज दो सौ पैंतीस दशमलव बीस रुपया हो जाता है, तो वह धनराशि कितनी है? सिंपल क्वेश्चन है, समझिएगा। आपको एक वर्ष का रेट कितना दिया गया? आपको एक वर्ष का रेट दिया गया है चौदह परसेंट, तो तीन वर्ष में कितना हो जाएगा? तीन वर्ष में हो जाएगा बयालीस परसेंट। इस बयालीस परसेंट का वैल्यू आपको कितना दिया गया? इसका वैल्यू दिया गया है दो सौ पैंतीस, दो सौ पैंतीस दशमलव बीस। और आपसे पूछा गया है तो वह धनराशि कितनी है। कोई भी धन अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है और आपसे पूछा गया हंड्रेड परसेंट की वैल्यू क्या होगी, इसी का वैल्यू आपको निकालना है। हंड्रेड परसेंट का वैल्यू निकालना है तो सबसे पहले आ जाएगा हंड्रेड परसेंट ऊपर, इसके नीचे में आ जाएगा बयालीस परसेंट। इसके बाद आपको मल्टीप्लाई कर देना है ये जो अमाउंट दिया गया है इस अमाउंट से। अमाउंट आपको दिया गया है दो सौ पैंतीस दशमलव बीस, पॉइंट को हटाएंगे नीचे आ जाएगा डबल जीरो, तो एक सौ से एक सौ कट जाएगा। इसके बाद आगे इसको काटिए, बयालीस से काटेंगे तो ये संख्या कट जाएगा 560 बार में। 560 बार में ये संख्या पूरी तरह से कट जाएगा। ऑप्शन नंबर सी में आपको दिया गया है 560, जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। समझ में आ गया। अगला क्वेश्चन है 119 मीटर, एक सौ तिरपन मीटर, इसके बाद 204 मीटर लंबे तीन इमारत लकड़ी के टुकड़े को समान लंबाई के तख्ते में विभाजन करना है, तो प्रत्येक तख्ते की अधिकतम लंबाई कितनी है? इसका आपको निकालना है एच सी एफ। एच सी एफ निकालने का सबसे शॉर्ट तरीका बता रहे हैं, इसलिए समझिएगा ध्यान से। आपको संख्या दिया गया 119, इसके बाद एक सौ तिरपन, इसके बाद दिया गया है 204। तो पहले इस संख्या को लिखना है, 119 दिया गया है, एक सौ तिरपन दिया गया है, इसके बाद आपको दिया गया है 204। इन दोनों के बीच में डिफरेंस देखिए कितने का है, दोनों के बीच में अंतर है यहाँ पे 34 का। या तो ये जो अंतर आया है यही हो जाएगा इसका एच सी एफ, या फिर इसका हो जाएगा फैक्टर। 34 का फैक्टर क्या आ जाएगा, 34 का फैक्टर हो जाएगा दो मल्टीप्लाई सत्रह। अब आपको ये चेक करना है कि ये संख्या दो से डिविजिबल है या फिर नहीं। दो से अगर 119 को काटेंगे ये संख्या पूरी तरह से नहीं कटेगा, दो से एक सौ तिरपन को काटेंगे ये संख्या पूरी तरह से नहीं कटेगा, इसलिए दो इसका एच सी एफ नहीं होगा। जो बच गया है सत्रह यही हो जाएगा इसका एच सी एफ। तो ऑप्शन नंबर बी में आपको दिया गया है सत्रह, जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। समझ में आ गया। अगला क्वेश्चन है प्रॉफिट एंड लॉस से क्वेश्चन है, एक बेईमान दुकानदार अपना सामान लागत मूल्य पर बेचने की घोषणा करता है, लेकिन वह सामान बेचने के लिए एक किलोग्राम के स्थान पर 900 ग्राम का वाट काम में लेता है, तो उसका लाभ प्रतिशत कितना होगा। इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करने का शॉर्ट तरीका बता रहे हैं, इसलिए समझिएगा ध्यान से। सबसे पहले आपको पता होनी चाहिए एक के जी बराबर कितना ग्राम होता है, तो एक के जी बराबर होता है एक हज़ार ग्राम। इस एक हज़ार ग्राम की जगह पे आपको कितना ग्राम सामान दे रहा है, एक हज़ार की जगह पे 900 ग्राम ही सामान दे रहा है। क्वेश्चन में पूछा गया लाभ प्रतिशत कितना होगा, आपको निकालना है प्रॉफिट। प्रॉफिट निकालने के लिए आपको करना पड़ेगा इन दोनों का अंतर। अंतर कितना है, एक सौ का अंतर है दोनों के बीच में, और इन दोनों में छोटा संख्या कौन सा है, इसमें छोटा संख्या है 900, तो 900 आ जाएगा नीचे। इसके बाद मल्टीप्लाई कर देना है 100 परसेंटेज लगाने के लिए, डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगा, तो इसको सॉल्व करने पे कितना आ जाएगा एक सौ अपॉन में नाइन। आपको प्रॉफिट बराबर याद रखना है फार्मूला, अंतर अपॉन में अंतर अपॉन में छोटा, जो भी संख्या इन दोनों में छोटा होगा वो आ जाएगा नीचे। प्रॉफिट बराबर ये हो गया फॉर्मूला। समझ में आ गया यहाँ तक। कौन सा ऑप्शन में आपको दिया गया एक सौ अपॉन में नाइन, आपको दिया गया ऑप्शन नंबर बी में, जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। समझ में आ गया।
अगला क्वेश्चन है, यदि x square plus k x plus बारह का गुणांक एक्स प्लस थ्री हो तो के किसके बराबर होगा? के का वैल्यू आपसे पूछा गया है, इसको सॉल्व कैसे करना है समझिएगा। क्वेश्चन में दिया गया है एक्स स्क्वायर, इसके बाद प्लस के एक्स, इसके बाद प्लस का बारह, इसके बाद यहाँ पे दिया गया है एक्स प्लस थ्री, तो एक्स प्लस थ्री बराबर आपको करना है जीरो। एक्स प्लस थ्री बराबर हो गया जीरो, तो एक्स बराबर वैल्यू निकल के आ जाएगा माइनस का थ्री। इसी एक्स का वैल्यू आपको यहाँ पे रखना है, तो एक्स स्क्वायर दिया गया है तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस थ्री का स्क्वायर, इसके बाद प्लस के आ जाएगा, एक्स के जगह पे माइनस थ्री आ जाएगा, इसके बाद प्लस बारह आ जाएगा। माइनस थ्री का स्क्वायर करेंगे यहाँ से आ जाएगा नाइन, इसके बाद के को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री के आ जाएगा, प्लस को माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस थ्री के आ जाएगा। इसके बाद आपको दिया गया है प्लस का बारह, इसको आगे सॉल्व करने पे क्या आएगा समझिएगा, नाइन प्लस का बारह करेंगे कितना आ जाएगा इक्कीस आ जाएगा। इसके बाद बराबर में भेजेंगे माइनस थ्री को तो क्या हो जाएगा प्लस का थ्री के हो जाएगा। इसके बाद तीन से काटेंगे इक्कीस को सेवन बार में कट जाएगा, तो के बराबर वैल्यू निकल के आ जाएगा सेवन। तो के बराबर ही वैल्यू पूछा गया था आपसे क्वेश्चन में, तो के बराबर वैल्यू आ गया है सेवन, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। समझ में आ गया। अगला क्वेश्चन है, यदि 1400 का एक्स परसेंट बराबर 119 हो तो एक्स किसके बराबर होगा? सिंपल क्वेश्चन है, परसेंटेज का समझिएगा। क्वेश्चन में कहा गया है 1400 का एक्स परसेंट, 1400 का एक्स परसेंट, परसेंटेज हटाएंगे नीचे आ जाएगा 100, ये किसके बराबर दिया गया, ये बराबर दिया गया 119 के। डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगा। इसके बाद 14 से काटेंगे 119 को तो कितना बार में कट जाएगा, ये संख्या कट जाएगा 8.5 बार में। तो x बराबर वैल्यू क्या आ जाएगा, x बराबर वैल्यू आ जाएगा 8.5। कौन सा ऑप्शन में दिया गया आपको, ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है, जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। समझ में आ गया। अगला क्वेश्चन है, एक आयत की लंबाई 40% बढ़ा दिया जाए तथा चौड़ाई 20% कम कर दिया जाए तो नए आयत का क्षेत्रफल क्या होगा। इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने का डायरेक्ट कॉन्सेप्ट होता है, उसको समझा रहे हैं, समझिएगा ध्यान से। क्वेश्चन में कहा गया आयत की लंबाई 40% बढ़ा दिया जाए तो बढ़ाने के केस में आपको करना है प्लस का 40। इसके बाद क्वेश्चन में कहा गया है चौड़ाई में 20% की कमी कर दिया जाए तो कमी करने के केस में आपको लगाना है माइनस। इसके बाद क्या करना है समझिएगा, इसके बाद आपको प्लस मल्टीप्लाई करना है माइनस, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस आ जाएगा। इसके बाद 40 मल्टीप्लाई करना है 20, तो 40 मल्टीप्लाई करना है 20, इसके नीचे आ जाएगा 100।
डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगा। इसके बाद आगे सॉल्व कीजिए, प्लस का चालीस माइनस का बीस, तो यहाँ से आ जाएगा प्लस का बीस। इसके बाद आ जाएगा माइनस फोर मल्टीप्लाई टू करेंगे, यहाँ से आ जाएगा एट, तो बराबर में क्या आ जाएगा, बराबर में आ जाएगा बारह। क्षेत्रफल में बारह परसेंट इंक्रीज हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन में दिया गया आपको बारह परसेंट, तो ऑप्शन नंबर सी में आपको दिया गया है, जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है अलजेब्रा का क्वेश्चन है, x प्लस वन अपॉन में x बराबर दो हो तो x माइनस वन अपॉन में x का मान क्या होगा। इस तरह के प्रश्न को सॉल्व करने का कॉन्सेप्ट होता है, कॉन्सेप्ट को समझा रहे हैं, ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे हम संख्या लिख रहे हैं तीन और इसके बराबर में आपसे पूछे यहाँ पे कौन सी संख्या होगा, तो आपका जवाब क्या होना चाहिए, आपका जवाब होना चाहिए बराबर के लेफ्ट साइड में संख्या है तीन, तो बराबर के राइट साइड में भी संख्या होगा तीन। इसी कॉन्सेप्ट को आपको यहाँ पे यूज करना है। यहाँ पे देखिए x प्लस वन अपॉन में x बराबर दिया गया है दो, बराबर के राइट साइड में संख्या दिया गया है दो, तो बराबर के लेफ्ट साइड में कितना आना चाहिए, इसका भी वैल्यू आना चाहिए दो। इसके लिए आपको यहाँ पे मानना पड़ेगा x बराबर वन मानने पे क्या होगा समझिएगा, वन मानने पे हो जाएगा x के जगह पे वन, इसके बाद प्लस वन अपॉन में वन, इसको सॉल्व करेंगे आ जाएगा संख्या दो और बराबर में आपको संख्या दिया गया था दो, तो x बराबर वन मानने पे दोनों वैल्यू इक्वल आ रहा है, इसका मतलब x का वैल्यू होगा वन। इसी वन को आपको यहाँ पे रखना है, तो x के जगह पे आ जाएगा वन, इसके बाद माइनस वन अपॉन में आ जाएगा वन, इसको सॉल्व करने पे आ जाएगा जीरो, तो इसका आंसर हो जाएगा जीरो, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। समझ में आ गया। अगला क्वेश्चन है तीन सौ दस रुपया तीन कारीगर में वन अपॉन में टू, वन अपॉन में थ्री, वन अपॉन में फाइव के अनुपात में बांटे गए, तो प्रथम कारीगर को कितना रुपया मिलेगा। सबसे पहले आपको जो रेशियो दिया गया उस रेशियो को लिखना है। रेशियो आपको दिया गया है वन अपॉन में टू, इसके बाद दिया गया है वन अपॉन में थ्री, इसके बाद दिया गया है वन अपॉन में फाइव। इस रेशियो को बराबर करने के लिए आपको लेना पड़ेगा दो तीन पाँच का एलसीएम, इन तीनों का एलसीएम हो जाएगा तीस, तो इसको आपको मल्टीप्लाई करना है तीस से, इसको भी मल्टीप्लाई करना है तीस से, इसके बाद वन अपॉन फाइव को भी मल्टीप्लाई करना है तीस से। अब जो कट रहा है उसको काट देना है, दो से काटेंगे तीस को पंद्रह बार में कट जाएगा तो इसका रेशियो आ जाएगा पंद्रह, तीन से काटेंगे तीस को दस बार में कट जाएगा, इसका रेशियो आ जाएगा दस, पाँच से काटेंगे तीस को तो यहाँ से आ जाएगा छः। इन तीनों का रेशियो हो गया पंद्रह दस, इसके बाद सिक्स। इसके बाद क्वेश्चन में कहा गया है प्रथम कारीगर को कितना रुपया मिलेगा, प्रथम कारीगर को रुपया मिलेगा पंद्रह, तो पंद्रह आ जाएगा ऊपर।
इसके बाद इन तीनों संख्या को आपको जोड़ना है, इन तीनों रेशियो को आपको आपस में जोड़ना है। तो जोड़ने के बाद कितना आ जाएगा, जोड़ने के बाद आ जाएगा इकतीस, तो इकतीस आ जाएगा नीचे। और आपको अमाउंट कितना दिया गया है, अमाउंट दिया गया है तीन सौ दस, तो यहाँ पे आ जाएगा तीन सौ दस। इकतीस से इकतीस कट जाएगा, इसको सॉल्व करने पे कितना आ जाएगा, सॉल्व करने पे आ जाएगा एक सौ पचास। तो प्रथम कारीगर को एक सौ पचास रुपया मिलेगा। ऑप्शन नंबर ए में आपको दिया गया है एक सौ पचास, जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, दस मीटर और पंद्रह मीटर के दो खंभे समतल मैदान में खड़े हैं, यदि उनके आधार के बीच की दूरी बारह मीटर हो तो उनके शीर्ष के बीच की दूरी कितनी होगी। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है हाइट एंड डिस्टेंस का, इसको फिगर से समझा रहे हैं इसलिए समझिएगा ध्यान से। क्वेश्चन में कहा गया है दस मीटर और पंद्रह मीटर के दो खंभे समतल मैदान में खड़े हैं। दस मीटर का पहला खंभा ये हो गया ए बी, इसके बाद दूसरा खंभा ये हो गया पंद्रह मीटर का सी डी। इसके बाद क्वेश्चन में कहा गया है यदि उनके आधार के बीच की दूरी बारह मीटर हो, ये डिस्टेंस कितना दिया गया, इनके बीच की दूरी दिया गया है बारह मीटर, ए से लेकर के सी तक की लंबाई दिया गया है बारह मीटर। इसके बाद क्वेश्चन में कहा गया है तो उनके शीर्ष के बीच की दूरी कितनी है, ये डिस्टेंस पूछा गया है क्वेश्चन में कितना होगा। बहुत ही आसान है निकालना, समझिएगा। ए से लेकर के बी तक की लंबाई कितना दिया गया है, ये लंबाई दिया गया है दस मीटर। तो सी से लेकर के ई तक की लंबाई कितना हो जाएगा, ये भी लंबाई हो जाएगा दस मीटर का। टोटल लंबाई कितना दिया गया है, टोटल लंबाई दिया गया है पंद्रह मीटर का। तो ई से लेकर के डी तक की लंबाई कितना हो जाएगा, ये लंबाई हो जाएगा पाँच मीटर का। ए से लेकर के सी तक की लंबाई कितना दिया गया है, ये लंबाई दिया गया है बारह मीटर का। तो बी से लेकर के ई तक की लंबाई कितना हो जाएगा, ये भी हो जाएगा बारह मीटर का। इसके बाद आपको ये लंबाई निकालना है, इसके लिए आपको करना पड़ेगा बारह का स्क्वायर, इसके बाद प्लस करना पड़ेगा फाइव का स्क्वायर। यहाँ पे समझिएगा बारह का स्क्वायर करना पड़ेगा, इसके बाद फाइव का स्क्वायर करना पड़ेगा और इसका लेना पड़ेगा आपको रूट। बारह का स्क्वायर होता है एक सौ चौवालीस और फाइव का स्क्वायर होता है पच्चीस। इन दोनों संख्या को आपस में जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, संख्या आ जाएगा एक सौ उनहत्तर। रूट से बाहर निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, तेरह आ जाएगा। तो इस भुजा की लंबाई कितना हो जाएगा, इस भुजा की लंबाई हो जाएगा तेरह मीटर। कौन सा ऑप्शन में दिया गया आपको तेरह मीटर, ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। समझ में आ गया। इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में previousyearquestion के साथ। तब तक के लिए चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह आगे का क्लास कंटिन्यू मिलता रहे।